सीएम मनोहर लाल ने 3 दिन में 9 गांवों में जनसंवाद कार्यक्रम के जरिए जाट, पंजाबी, बिश्नोई और ब्राह्मण समाज को साधने का काम किया। 3 दिन में गांवों के लोगों से सीधा संपर्क कर जनसंवाद किया। मौके पर ही गांव के लोगों की समस्याएं सुनकर समाधान भी किया। सीएम ने हांसी और नारनौंद विधानसभा में औद्योगिक सेक्टर की घोषणा कर रोजगार के नए द्वार खोलने की पहल कर दी है। अभी केवल Hisar शहर में ही औद्योगिक सेक्टर है। 100-100 एकड़ में विकसित होने वाले इन पार्क से हजारों लोगों को रोजगार मिलेगा। चुनाव साल में सीएम मनोहर लाल का जनसंवाद लोगों को काफी पसंद आ रहा है। अपनी मांगों को पूरा कराने के लिए उन्हें चंडीगढ़ नहीं जाना पड़ रहा। सीएम खुद आकर लोगों की मांग पूछकर उनको पूरा करने का काम कर रहे हैं। राजनीतिक तौर पर देखें तो सीएम ने सबसे पहले बिश्नोई जाति के लोगों को साधने का काम किया। सीएम ने बिश्नोई मंदिर में आयोजित कार्यक्रम में माथा टेका, प्रसाद ग्रहण किया। चौधरी भजन लाल के नाम से चौक का नाम किया, जिससे बिश्नोई समाज के लोगों को अपने करीब लाने का काम किया। हांसी में औद्योगिक सेक्टर की घोषणा कर पंजाबी समाज के लोगों को खुश कर दिया। हांसी जिले की मांग को भी सीएम का जवाब सकारात्मक रहा। नारनौंद विधानसभा में जाट समाज के सबसे अधिक मतदाता है। यहां सीएम ने औद्योगिक सेक्टर सहित करीब 30 से अधिक अन्य मांगों को पूरा किया। सीएम ने नारनौंद में जजपा विधायक रामकुमार गौतम के घर पर लंच कर उनके जरिए ब्राह्मण समाज को जोड़ने का प्रयास किया। 3 दिन में सीएम ने अपने चाय व लंच के कार्यक्रम भी जातियों के हिसाब से तय किए। सभी जातियों के बीच संतुलन बनाने का प्रयास किया। किसान आंदोलन में सबसे उग्र रहने वाले नारनौंद एरिया में जनसंवाद के बाद लोगों के बीच एक बार फिर से अपनी मजबूती साबित कर दी है। सीएम ने तीनों विधानसभाओं के अलग अलग वर्ग के लोगों से फीडबैक भी लिया। अधिकारियों को जनता के बीच में ही फटकार लगाकर साबित किया कि अधिकारियों की मनमानी नहीं चलेगी। सीएम अब सख्ती के मूड में है। चुनावी साल में विकास की गाड़ी को फुल स्पीड में दौड़ाएंगे। सीएम मनोहर लाल हल्के फुल्के मूड में भी नजर आए। उन्होंने पीपीपी के रिकॉर्ड के आधार पर गांवों के लोगों को जन्मदिन के तोहफे दिए। जब गांव के लोगों को सीएम के हाथों जन्मदिन का तोहफा मिला तो चेहरे खिल गए। इन लोगों को उम्मीद नहीं थी कि कभी सीएम उनको हैप्पी बर्थडे बोलेंगे। सीएम का यह काम लोगों को दिल से जोड़ गया।
Amar Ujala अब आपके टीवी पर भी। अपने स्मार्ट टीवी पर यूट्यूब पर सर्च करें Amar Ujala, चैनल सब्सक्राइब करें और देखें ताज़ा खबरें, वो भी HD quality में। और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि हर खबर हो आपके घर। Amar Ujala, निष्पक्ष, निर्भीक, निरंतर।